दोस्तों India vs Korea का दूसरा हाफ स्टार्ट हो चुका है और पॉइंटों की बात करें तो कोरिया ने 8 पॉइंट बना लिए हैं और इंडिया ने 47 पॉइंट बना लिए हैं। देखना ये रहेगा कि दूसरे हाफ में कौन सी टीम का दबदबाव ज़्यादा रहता है। और अभी तक कोरिया ने अच्छे पॉइंट नहीं बनाए हैं, सिर्फ 8 पॉइंट बनाए हैं। अभी भी 40 पॉइंटों का फासला है दोनों टीमों के बीच में। और हमारे इंडिया के रेडर रेड देने के लिए आ चुके हैं और 1 पॉइंट मिल सकता है, गुंजाइश है और 1 पॉइंट मिल चुका है इंडिया को। और इसी के साथ 54 पॉइंट हो चुके हैं और वापस आ चुके हैं इंडिया के रेडर रेड देने के लिए असलम इनामदार। देखते हैं असलम इनामदार पॉइंट ले पाते हैं, कोशिश कर रहे हैं। मुझे नहीं लगता इस बार पॉइंट लेंगे, टाइम खींचने में ज़्यादा फोकस करेंगे और वही कर रहे हैं। वो पॉइंट लेने में कोशिश नहीं कर रहे हैं, वो सिर्फ टाइम खींचने में ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। देखते हैं पॉइंट लेते हैं, लेकिन पॉइंट नहीं लेंगे इस बार क्योंकि इंडिया ने काफ़ी अच्छे पॉइंट बना लिए हैं और कोरिया ने सिर्फ 8 पॉइंट बनाए हैं। अब देखते हैं क्या करती है कोरिया की टीम। कोरिया का खिलाड़ी रेड देने के लिए आ चुका है। देखते हैं कोरिया का रेडर पॉइंट ले पाता है, कोशिश कर रहा है, परफॉर्म दिखा रहा है, लेकिन पॉइंट नहीं मिला। दोनों टीमें फुल जोश से खेल रही हैं, कोरिया का खिलाड़ी भी जोश से खेल रहा है। देखते हैं क्या होता है, फिर भी पॉइंट नहीं ले पाया और फिर भी कोशिश कर रहा है लेकिन नहीं मिल सकता है पॉइंट। सिर्फ टाइम बहुत कम बाकी है, 1 पॉइंट की गुंजाइश थी लेकिन पॉइंट नहीं मिला। और अब देखते हैं इंडिया का रेडर क्या करते हैं और इसी के साथ 1 पॉइंट और मिल चुका है इंडिया को। क्या अच्छे पॉइंट मिले हैं इंडिया को। इंडिया को 2 पॉइंट मिलते हैं, इसी के साथ 57 पॉइंट हो जाते हैं इंडिया के और कोरिया ने सिर्फ 8 पॉइंट बनाए हैं। और मैच ख़त्म होने में अभी तक बहुत टाइम है, 10.5 मिनट बाकी हैं। और वापस आ चुका है कोरिया का रेडर रेड देने के लिए और देखते हैं इस बार पॉइंट ले पाता है और कोरिया की टीम कितने पॉइंट बनाती है पूरे मैच के अंदर। और अभी तक सिर्फ 8 पॉइंट बनाए हैं और इंडिया ने 59 पॉइंट बना लिए हैं और कोरिया की टीम ऑल आउट होने वाली है, सिर्फ 2 खिलाड़ी बचे हुए हैं। असलम इनामदार ने 1 पॉइंट ले लिया है और सिर्फ एक खिलाड़ी बचा हुआ है कोरिया की टीम का। देखते हैं ये पॉइंट ले पाता है, अपनी टीम को वापस पॉइंट दे पाता है, क्या होता है मैच में। कोशिश कर रहा है खिलाड़ी लेकिन पॉइंट नहीं मिल सकता है, बोनस मिल सकता है खिलाड़ी को, देखते हैं, लेकिन बोनस भी नहीं मिला और वापस खेलना स्टार्ट। 1 पॉइंट की गुंजाइश, खिलाड़ी 1 पॉइंट का जिक्र कर रहा है। देखते हैं खिलाड़ी को 1 पॉइंट मिलता है कोरिया की टीम को, कोशिश कर रहा है, देखते हैं क्या होता है। मुझे नहीं लगता पॉइंट मिला है टीम को, देखते हैं क्या होता है।
और ग्रीन कार्ड बता दिया है टीम को। वापिस इंडिया का रेडर रेड देने के लिए आ चुका है। देखते हैं इस बार पॉइंट ले पाते हैं। इंडिया ने काफ़ी अच्छे पॉइंट बना लिए हैं, अब उन्हें पॉइंट की कोई ज़रूरत नहीं है, फिर भी अच्छी कोशिश कर रही है और इंडिया अच्छे अच्छे पॉइंट ला रही है। देखते हैं कोरिया का रेडर पॉइंट ले पाता है, लेकिन इंडिया के डिफेंडरों के आगे कोई बच पाया है क्या। इसी के साथ 1 पॉइंट और मिलता है इंडिया को। 3 खिलाड़ी और बचे हुए हैं कोरिया की टीम के अंदर और इंडिया का रेडर रेड देने के लिए और 1 पॉइंट और मिल चुका है। 2 खिलाड़ी बचे हुए हैं कोरिया की टीम के अंदर। वापस रेड देने के लिए आ चुके हैं कोरिया के रेडर और अपना परफॉर्म दिखा रहे हैं। 1 पॉइंट का जिक्र हो सकता है। देखते हैं कोरिया का रेडर कब पॉइंट लेता है। अभी तक 8 पॉइंट हैं और कोशिश कर रहा है और 1 पॉइंट मिला है इस बार कोरिया के। कोरिया ने अभी 9 पॉइंट बना लिए हैं और हमारे इंडिया की बात करें तो इंडिया ने 75 पॉइंट बना लिए हैं और कोरिया ने 10 पॉइंट बना लिए हैं और वापस रेड देने के लिए आ चुके हैं रेडर और इस बार 1 पॉइंट और मिल चुका है असलम इनामदार को। इसी के साथ 76 पॉइंट हो चुके हैं इंडिया के और कोरिया ने सिर्फ 10 पॉइंट बनाए हैं और मैच सिर्फ 30 सेकंड का बाकी है। देखते हैं 30 सेकंड के अंदर मैच में क्या होता है और 1 पॉइंट और मिल चुका है कोरिया के। कोरिया ने 11 पॉइंट बना लिए हैं और देखते हैं अब वापस आ चुके हैं इंडिया के रेडर रेड देने के लिए, लेकिन वो अब पॉइंट नहीं लेंगे, वो सिर्फ टाइम खींचेंगे। सिर्फ 7 second, 6 second, 5 second, 3 second, 2 second, 1 second और ये मैच ख़त्म हो चुका है। लास्ट रेड रह रही है कोरिया के रेडर की और देखते हैं लास्ट रेड के अंदर क्या करता है कोरिया की टीम और कोरिया का रेडर कोशिश करता है, 1 पॉइंट मिलता है। क्या होता है मैच में और मुझे नहीं लगता इस बार पॉइंट ले पाएंगे लास्ट की रेड के अंदर, लेकिन कोशिश कर रहा है, 1 पॉइंट मिल सकता है। दोनों में से कुछ भी हो सकता है, मैच का कोई भरोसा नहीं, आखिरी 1 सेकंड में भी कुछ भी हो सकता है। और इसी के साथ 1 पॉइंट और मिला और कोरिया ने सिर्फ 12 पॉइंट बनाए हैं और इंडिया की बात करें तो 76 पॉइंट बनाए हैं। इंडिया काफ़ी अच्छे पॉइंटों से जीती है। अगर मैच अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना।